subscribe कीजिए InfraTechyoutubechannel को बिल्कुल फ्री और बेल आइकन दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, welcome to Infratech YouTube channel. Infratech YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Let's get started.
इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं XIAOMI के न्यू टीवी लॉन्च के बारे में। XIAOMI ने Mi T V four, ये एक स्मार्ट टीवी है जिसे इंडिया में लॉन्च कर दिया है। आज न्यू दिल्ली में एक इवेंट में इस टीवी को लॉन्च किया गया है। इस टीवी का नाम Mi T V four है और यह एक स्मार्ट टीवी है। XIAOMI की इस स्मार्ट टीवी की प्राइस की बात करें तो इसकी price thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees रखी गई है। XIAOMI ने इंडियन मार्केट में Mi T V four का fifty five inch four K H D R वाला वेरिएंट लॉन्च किया है। M I U I based PatchWall user interface से लैस इस स्मार्ट टीवी की सेल एक्सक्लूसिव तौर पर फ्लिपकार्ट पर होगी। कंपनी ने टीवी के लिए दावा किया है कि यह दुनिया का सबसे थिन यानी करीब चार पॉइंट नौ एम एम मोटा टीवी होगा। यह टीवी पिछले साल चाइना में सेल हुई थी और इससे पहले इसे सी ई एस दो हज़ार सत्रह में शो किया गया था। इंडियन टीवी मार्केट में XIAOMI का यह पहला टीवी है जिसकी कीमत अपनी रेंज में काफ़ी मुफीद मानी जा रही है, यानी इस रेंज में काफ़ी अच्छी टीवी है ये। अब बात करते हैं इस एम आई की टीवी के स्पेसिफिकेशंस की। तो इंडिया में Mi T V four का पचपन इंच वेरिएंट आया है और यह फोर के से लेस है। इसका resolution three thousand eight hundred forty P into twenty one sixty P दिया गया है और इसमें एच डी आर सपोर्ट करता है। कंपनी की ओर से इंफॉर्मेशन दी गई है कि इसका साठ हर्ट्ज वाला पैनल एक सौ अठहत्तर डिग्री का व्यूइंग एंगल देता है। यह sixty four bit quad core Amlogic Cortex A fifty three processor पर रन करता है, जिसकी maximum clock speed one point eight gigahertz है। ग्राफिक्स में इसमें Mali T eight thirty G P U integrated किया गया है। इस टीवी में टू जी बी रैम दी गई है और eight G B internal storage दी गई है। कनेक्टिविटी फीचर्स की बात करें तो इस एम आई की टीवी में Three H D M I two point zero port दिए गए हैं, two U S B three point zero और टू पॉइंट ज़ीरो पोर्ट दिए गए हैं। इसके अलावा एक Ethernet port, S P D E F port, dual band two point four gigahertz और फाइव गीगाहर्ट्ज, वाईफाई और ब्लूटूथ फोर पॉइंट ज़ीरो के ऑप्शंस और जैसे फीचर्स दिए गए हैं। XIAOMI ने इस स्मार्ट टीवी को Dolby plus D T S cinema audio quality से लेस रखा है। इसमें एट what के डक्ट इन्वर्टेड स्पीकर और M I U I based A I PatchWall है, जो ख़ास तौर से इंडियन मार्केट के लिए ही तैयार की गई है। पैचवॉल यूज़र इंटरफेस यूज़र को यूनिवर्सल सर्च जैसे फीचर देता है। वहीं साथ में दिया जाने वाला मी रिमोट सेटअप बॉक्स को कंट्रोल करने में यूज़ होगा। इसमें वॉइस कंट्रोल फीचर भी है। साथ ही फाइव लाख आवर्स तक का कंटेंट इसमें अवेलेबल रहेगा। इसमें फिफ्टीन इंडिक लैंग्वेज का सपोर्ट भी दिया गया है। तो काफ़ी अच्छी टीवी है इस प्राइस रेंज में जो XIAOMI ने लॉन्च की है इंडियन मार्केट में और अपनी टीवी की सीरीज़ में कदम रख दिया है। तो अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं, फ्लिपकार्ट पर ये अवेलेबल होगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर फ्यूचर में आप इसी टाइप की और टेक वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। और अगर आप कोई सुझाव सजेशन देना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और साथ के साथ चैनल को subscribe करना भी बिल्कुल ना भूलें।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को like कीजिए, कमेंट कीजिए और share कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए इसी टाइप की और इससे ज़्यादा इंटरेस्टेड डेली वीडियोस लेकर आते रहते हैं। So thanks for watching this video. Thanks.